नमस्ते, Nashik में स्थित Trimbakeshwar मंदिर के रोमांचक दौरे के लिए एक बार फिर मेरे चैनल पर आपका स्वागत है। मैं दादर से अपनी ट्रेन गीतांजलि एक्सप्रेस में चढ़ा हूँ, जिसे Nashik रोड रेलवे स्टेशन तक पहुँचने में चार घंटे लगे। ट्रेन की यात्रा बहुत सुखद और आरामदायक थी, मैंने यात्रा का पूरा आनंद लिया। मैं Nashik रेलवे स्टेशन से Trimbakeshwar मंदिर के लिए बस में चढ़ा हूँ। Nashik रोड रेलवे स्टेशन से Trimbakeshwar के लिए एमएसआरटीसी और Nashik निगम की दैनिक बसें उपलब्ध हैं। Nashik रोड रेलवे स्टेशन से Trimbakeshwar मंदिर के बीच की दूरी लगभग 30 किलोमीटर है, जिससे Trimbakeshwar मंदिर तक पहुँचने में लगभग 45 मिनट से एक घंटे का समय लगता है। बस यात्रा भी आरामदायक थी। आखिरकार हम Trimbakeshwar मंदिर पहुँचे क्योंकि उस दिन छुट्टियाँ थीं, इसलिए हमने मंदिर में बहुत भीड़ देखी। मंदिर में जाने का समय सुबह पाँच बजकर तीस मिनट बजे से रात नौ बजे तक है। मंदिर में जाने के लिए कोई प्रवेश शुल्क नहीं है, लेकिन भीड़भाड़ के कारण छुट्टियों के दौरान मुफ्त प्रवेश में समय लगता है। मंदिर के बाहर स्क्रीन लगाई गई है ताकि श्रद्धालु स्क्रीन में ही मंदिर के शिवलिंग को देख सकें। भीड़ को कतारबद्ध होकर मंदिर में प्रवेश करने से रोकने के लिए मंदिर के बाहर बैरिकेड्स लगाए गए हैं। Trimbakeshwar मंदिर की ओर जाने वाली सड़क कुछ छोटी और अस्थायी दुकानों से भरी हुई है, जो धार्मिक वस्तुएँ, चूड़ियां, अंगूठियां और मोतियों जैसी वस्तुएँ बेचती हैं। कुछ कपड़े, समुद्री सीपियां और हस्तशिल्प भी बेचते हैं। भक्तों के लिए मंदिर परिसर के बाहर बहुत सारे फूल विक्रेता हैं, ताकि कोई भी मंदिर में प्रवेश करने से पहले फूल खरीद सके। जैसे ही मैं दर्शन के लिए आगे बढ़ रहा था, मैंने मंदिर की ओर जाने वाले रास्ते में फूलों की बहुत सारी दुकानें देखीं। वहां विभिन्न प्रकार और रंगों के बहुत सारे फूल थे। मंदिर में भक्तों की बहुत भीड़ थी, इसलिए हमने मुफ्त दर्शन को छोड़ दिया और सशुल्क दर्शन का विकल्प चुना, जिसकी लागत प्रति व्यक्ति दो सौ रुपये थी। हमें सशुल्क दर्शन के लिए भी दो घंटे तक इंतजार करना पड़ा क्योंकि हमारे पास इसके अलावा कोई विकल्प नहीं था। भीड़ इतनी अधिक थी कि भीड़ को नियंत्रित करने के लिए मंदिर प्रबंधन ने किसी दुर्घटना से बचने के लिए गेट बंद कर दिया था। मैं अपने सभी दर्शकों को सलाह दूँगा कि वे इस तरह की भीड़ से बचने के लिए सप्ताह के अंत, छुट्टियों और छुट्टियों पर न आएं। यह हमारा सवैतनिक दर्शन है, लेकिन फिर भी सवैतनिक दर्शन के लिए अवकाश, छुट्टियाँ और शनिवार व रविवार के दौरान प्रतीक्षा अवधि चार घंटे थी। भीड़ के साथ कतार में चलना और दौड़ना मजेदार था और पूरी तरह से खेलना था। यह एक काउंटर है जहाँ भक्त सशुल्क दर्शन के लिए अपना टिकट लेते हैं, जिसकी कीमत प्रति व्यक्ति दो सौ रुपये है। लाइन प्रतीक्षा में है और धीरे धीरे चल रही है, इसलिए मैंने कतार में अपना समय बिताने के लिए खेलना शुरू कर दिया।
श्री Trimbakeshwar शिव मंदिर भारत के महाराष्ट्र के Nashik जिले में Trimbakeshwar तहसील के त्र्यंबक शहर में एक प्राचीन हिंदू मंदिर है, जो Nashik शहर से 28 किलोमीटर और Nashik रोड से 40 किलोमीटर दूर है। यह हिंदू भगवान शिव को समर्पित है और बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक है, जहां महाराष्ट्र के Trimbakeshwar में हिंदू वंशावली रजिस्टर रखे गए हैं। पवित्र गोदावरी नदी का उद्गम त्र्यंबक के पास है। मंदिर परिसर में Kusavarta Kund, श्रीमंत सरदार राव साहेब पारनेरकर द्वारा निर्मित, जो इंदौर राज्य के फडणवीस थे, गोदावरी नदी का स्रोत है, जो प्रायद्वीपीय भारत की दूसरी सबसे लंबी नदी है। कुंड के किनारे पर सरदार फडणवीस और उनकी पत्नी की एक प्रतिमा देखी जा सकती है। वर्तमान मंदिर को मुगल शासक औरंगजेब द्वारा नष्ट किए जाने के बाद पेशवा बालाजी बाजीराव ने बनवाया था। यह मंदिर तीन पहाड़ियों ब्रह्मगिरी, नीलगिरी और कालागिरी के बीच स्थित है। मंदिर में तीन लिंग हैं जो शिव, विष्णु और ब्रह्मा का प्रतिनिधित्व करते हैं। मंदिर के तालाब को अमृतवर्षिणी कहा जाता है, जिसकी माप 28 मीटर गुना 30 मीटर है। जल के तीन अन्य निकाय हैं, बिल्वतीर्थ, विश्वनाथ तीर्थ और मुकुंद तीर्थ। यहाँ विभिन्न देवताओं अर्थात गंगा, जलेश्वर, रामेश्वर, गौतमेश्वर, केदारनाथ, राम, कृष्ण, परशुराम और लक्ष्मी नारायण की छवियां हैं। मंदिर में कई मठ और संतों की समाधियां भी हैं। शिव पुराण के अनुसार एक बार ब्रह्मा और विष्णु के बीच सृष्टि की सर्वोच्चता को लेकर बहस हुई थी। उनका परीक्षण करने के लिए शिव ने प्रकाश के एक विशाल अंतहीन स्तंभ ज्योतिर्लिंग के रूप में तीनों लोकों को भेद दिया। विष्णु और ब्रह्मा ने किसी भी दिशा में प्रकाश के अंत को खोजने के लिए क्रमशः नीचे और ऊपर की ओर अपना रास्ता विभाजित किया। ब्रह्मा ने झूठ बोला कि उन्हें अंत का पता चल गया, जबकि विष्णु ने अपनी हार स्वीकार कर ली। शिव प्रकाश के दूसरे स्तंभ के रूप में प्रकट हुए और ब्रह्मा को शाप दिया कि समारोहों में उनका कोई स्थान नहीं होगा, जबकि विष्णु की अनंत काल तक पूजा की जाएगी। ज्योतिर्लिंग सर्वोच्च आंशिक वास्तविकता है, जिसमें से शिव आंशिक रूप से प्रकट होते हैं। ज्योतिर्लिंग मंदिर इस प्रकार वे स्थान हैं जहां शिव प्रकाश के एक ज्वलंत स्तंभ के रूप में प्रकट हुए थे। मूल रूप से चौंसठ ज्योतिर्लिंग माने जाते थे, जबकि उनमें से बारह को बहुत शुभ और पवित्र माना जाता है। बारह ज्योतिर्लिंग स्थलों में से प्रत्येक में पीठासीन का नाम लिया गया है। देवता प्रत्येक को शिव की अलग अलग अभिव्यक्ति माना जाता है। इन सभी स्थलों पर प्राथमिक छवि लिंगम है, जो आरंभिक और अंतहीन स्तंभ स्तंभ का प्रतिनिधित्व करती है, जो शिव की अनंत प्रकृति का प्रतीक है। बारह ज्योतिर्लिंग हैं गुजरात में सोमनाथ, आंध्र प्रदेश में श्रीशैलम में मल्लिकार्जुन, मध्य प्रदेश में उज्जैन में महाकालेश्वर, मध्य प्रदेश में ओंकारेश्वर, हिमालय में केदारनाथ, महाराष्ट्र में भीमाशंकर, उत्तर प्रदेश में वाराणसी में विश्वनाथ, महाराष्ट्र में Trimbakeshwar, देवघर में वैद्यनाथ। झारखंड, गुजरात के द्वारका में नागेश्वर मंदिर, तमिलनाडु के रामेश्वरम में रामेश्वर और महाराष्ट्र के औरंगाबाद में घृष्णेश्वर।
शिव ने अरिद्रा नक्षत्र की रात को खुद को एक ज्योतिर्लिंग के रूप में प्रकट किया। ऐसा माना जाता है कि जब कोई व्यक्ति आध्यात्मिक उपलब्धि के उच्च स्तर पर पहुंचता है तो वह ज्योतिर्लिंगों को पृथ्वी को छेदती हुई अग्नि के स्तंभों के रूप में देख सकता है। प्रत्येक ज्योतिर्लिंग स्थल इष्टदेव का नाम लेता है। मूल रूप से ज्योतिर्लिंग शिव की अनंत प्रकृति का प्रतीक है। उच्चतम स्तर पर शिव को निराकार, असीम, पारलौकिक और अपरिवर्तनीय पूर्ण ब्रह्मा और ब्रह्मांड का आदि आत्मा माना जाता है। श्री Trimbakeshwar बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक होने वाला एक धार्मिक केंद्र है। यहाँ स्थित ज्योतिर्लिंग की असाधारण विशेषता इसके तीन मुख हैं, जो ब्रह्मा, विष्णु और शिव का प्रतीक है। पानी के अत्यधिक उपयोग के कारण लिंग का क्षरण होने लगा है। कहा जाता है कि यह क्षरण मानव समाज के क्षीण स्वरूप का प्रतीक है। लिंग एक रत्नजड़ित मुकुट से ढके हुए हैं, जिसे त्रिदेव, ब्रह्मा, विष्णु, शिव के सोने के मुखौटे के ऊपर रखा गया है। ऐसा कहा जाता है कि यह मुकुट पांडवों के समय का है और इसमें हीरे, पन्ना और कई कीमती पत्थर शामिल हैं। प्रत्येक सोमवार को शाम चार से पांच बजे तक मुकुट प्रदर्शित किया जाता है। शिव। अन्य सभी ज्योतिर्लिंगों में शिव मुख्य देवता है। संपूर्ण काले पत्थर का मंदिर अपनी आकर्षक वास्तुकला और मूर्तिकला के लिए जाना जाता है और ब्रह्मगिरी नामक पर्वत की तलहटी में है। गोदावरी के तीन स्रोत ब्रह्मगिरी पर्वत से निकलते हैं। जब ब्रह्मा अपने सिर पर शिव द्वारा धारण की गई गंगा नदी को प्रवाहित करने के लिए गंगा के उसी पवित्र जल के साथ सत्यलोक, पृथ्वी पर आए तो उन्होंने भगवान त्रिविक्रम की पूजा की। 24 वर्ष तक अकाल पड़ा और लोग भूख की वेदना से त्रस्त हो गए। हालांकि बारिश के देवता वरुण ने ऋषि गौतम से प्रसन्न होकर महर्षि गौतम के आश्रम, निवास स्थान में हर दिन बारिश की व्यवस्था की, जो Trimbakeshwar में था। महर्षि गौतम सुबह अपने आश्रम के आसपास के खेतों में चावल बोते थे, दोपहर में फसल काटते थे और उससे ऋषियों के एक बड़े समूह को खाना खिलाते थे, जिन्होंने अकाल के कारण उनके आश्रम में शरण ली थी। ऋषि समूह के आशीर्वाद से ऋषि का पुण्य बढ़ गया। अब दर्शन के लंबे इंतजार के बाद कुछ नाश्ते का समय आ गया है। बाहर और भी कई स्नैक्स हैं जिन्हें आप आजमा सकते हैं, जैसे भेलपूरी, आलू चाट, चना मसाला आदि और बच्चों के लिए खरीदारी के लिए कई खिलौने हैं। कुल मिलाकर यह घूमने और रहने के लिए एक अच्छी जगह है। अब हमारा Trimbakeshwar दौरा समाप्त हो गया है। मुझे यकीन है कि आपने भी इसका आनंद लिया होगा और इस जगह के बारे में कई जानकारी प्राप्त की होगी। मैं भविष्य में ऐसे वीडियो बनाता रहूंगा, इसलिए ऐसे जानकारीपूर्ण वीडियो देखते रहिए और मेरे वीडियो को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना न भूलें। डॉट अभी के लिए आप सभी को धन्यवाद। अगले वीडियो में मिलेंगे।